Hello everyone and welcome to all in daily current affair MCQs. आज तारीख है 4 अक्टूबर 2020। तो आइए देख लेते हैं कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं आज। क्वेश्चंस की ओर बढ़ने से पहले ही हमारे कुछ पेड सब्सक्रिप्शंस हैं जिन्हें आप ले सकते हैं। ईयरली प्लान जो है फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ का है, मंथली जो है नाइन्टी नाइन रुपीज़ का है और N C E R T two ninety nine rupees का है। अगर आप ईयरली प्लान लेते हैं तो आपको करना क्या होगा, फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ आपको गूगल पे या फ़ोन पे करना होगा रिस्पेक्टिव नंबर पे। उसके बाद स्क्रीनशॉट को शेयर करना होगा व्हाट्सएप पे। जैसे ही आप स्क्रीनशॉट को शेयर करते हैं आप ये सारी फैसिलिटीज़ को अवेल कर पाते हैं और साथ में जो भी हम लोग करंट अफेयर डिस्कस करेंगे उसके पीडीएफ नोट को भी अवेल कर पाते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आगे। जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो data governance quality index survey के बारे में है। तो आइए स्टेटमेंट्स को ध्यान से देख लेते हैं। पहला स्टेटमेंट कहता है ये जो सर्वे है वो कंडक्ट किया जाता है मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट के द्वारा। हमारा जो दूसरा स्टेटमेंट है वो ये कहता है ये जो सर्वे है वो एसेस करता है परफॉर्मेंस को सेंट्रल और सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स और सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम्स के इंप्लीमेंटेशन को। तो बताइए कौन कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है रिगार्डिंग DGQI। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ जो पहला स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट है, लेकिन दूसरा वाला बिल्कुल करेक्ट है। तो ऑप्शन बी जो होता है वो करेक्ट हो जाता है। आइए जान लेते हैं इसके बारे में। देखिए जो डिपार्टमेंट ऑफ फर्टिलाइजर्स है ना, जो कि ministry of chemicals and fertilizers के अंतर्गत आता है, उसने रैंक थर्ड को सिक्योर किया है on data governance quality index में। ठीक है, देखिए जो डेटा गवर्नेंस क्वालिटी इंडेक्स है ना, ये जो सर्वे वो कंडक्ट किया जाता है development monitoring and evaluation office के द्वारा, जो कि नीति आयोग की एक बॉडी है। इसलिए जो पहला स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट हो जाता है। देखिए जो ये सर्वे है ना, उसका मेन एम क्या है, इसका एम यही है कि वो एसेस करेगा डिफरेंट मिनिस्ट्रीज और डिपार्टमेंट को, जिससे कि परफॉर्मेंस को एनहांस किया जा सके सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स और सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम के इंप्लीमेंटेशन में। इसलिए जो दूसरा स्टेटमेंट है वो बिल्कुल करेक्ट था। जो फर्दर इन्फॉर्मेशन इसके बारे में वो देख लेते हैं। देखिए सर्वे का ऑब्जेक्टिव क्या, ऑब्जेक्टिव यही है कि हेल्दी कंपटीशन को प्रमोट किया जाए, जिससे कि कोऑपरेटिव पीयर लर्निंग की जा सके आपस में। ठीक है, देखिए जो इंडेक्स है वो प्रिपेयर कैसे किया जाता है, ये जो सर्वे जो कंडक्ट किया जाता है वो प्रिपेयर किया जा सक कैसे जाता है। इसके अंदर क्या है, सिक्स मेजर थीम्स है। कौन कौन सी थीम्स है वो, data generation, data quality, use of technology, data analysis, use and dissemination, data security, HR capacity in case studies. ठीक है, देखिए जो मिनिस्ट्रीज एंड डिपार्टमेंट है ना, उसको क्लासीफाई किया गया छः कैटेगरीज में। कौन कौन सी है वो, administrative, strategic, infrastructure, social and economic and scientific. तो ये सारी इन्फॉर्मेशन हो गई DGQI के बारे में। चलिए बढ़ते हैं आगे। जो हमारा सेकंड क्वेश्चन है वो अटल टनल के बारे में है। तो आइए स्टेटमेंट्स को ध्यान से देख लेते हैं। पहला स्टेटमेंट कहता है कि जो टनल है वो कनेक्ट करती है मनाली टू लाहौल एंड स्पीति हिमाचल प्रदेश में। ठीक है, दूसरा स्टेटमेंट कहता है ये जो टनल है वो वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट हाईवे टनल है। हमारा जो तीसरा स्टेटमेंट है वो ये कहता है ये जो टनल है वो बिल्ड किया गया है धौलाधार रेंज में। तो बताइए कौन कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है रिगार्डिंग अटल टनल। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ जो पहला स्टेटमेंट है वो बिल्कुल करेक्ट है, उसके बाद जो दूसरा स्टेटमेंट है वो भी बिल्कुल करेक्ट है, और जो लास्ट स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट है, इसीलिए जो ऑप्शन ए होता है वो करेक्ट हो जाता है। आइए जान लेते हैं इसके बारे में। देखिए हाल में ही प्राइम मिनिस्टर ने इनॉग्रेट किया है अटल टनल को। यह टनल कहाँ पे? हिमाचल प्रदेश में है। देखिए ये हिमाचल प्रदेश के रोहतांग डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है और ये जो टनल है वो कनेक्ट कहाँ कहाँ करती है? ये सोलांग वैली को कनेक्ट करती है जो मनाली के पास है, उसके बाद ये शिशु को कनेक्ट करती है जो लाहौल में है, और अल्टीमेटली ये स्पीति डिस्ट्रिक्ट को कनेक्ट करती है। मतलब ये जो टनल है वो मनाली से होते हुए, लाहौल से होते हुए और स्पीति तक जाती है, ठीक है। इसलिए जो पहला स्टेटमेंट है वो बिल्कुल करेक्ट था। देखिए जो टनल है ना उसकी लेंथ कितनी है? 9.02 किलोमीटर है, ठीक है। तो ये लॉन्गेस्ट हाईवे टनल बन जाती है पूरे वर्ल्ड में और ये सिचुएटेड है 3000 मीटर हाइट पे। इसलिए जो दूसरा स्टेटमेंट था वो भी बिल्कुल करेक्ट था। देखिए अटल टनल की बात करें तो इसको रोहतांग टनल के नाम से भी जाना जाता है और ये जो टनल है वो कहाँ पर लोकेटेड है? पीर पंजाल रेंज में, ना कि धौलाधार रेंज में। इसलिए जो तीसरा स्टेटमेंट था वो इनकरेक्ट था। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन हो गई इस टनल के बारे में। चलिए बढ़ते हैं आगे। जो हमारा थर्ड क्वेश्चन है वो एक्सरसाइज बोंगो सागर के बारे में है। ये एक तरह की बायलेटरल नेवल एक्सरसाइज है। हमें ये बताना है जो एक्सरसाइज है वो किन दो कंट्रियों के बीच में कंडक्ट की जाती है। तो ऑप्शंस को देख लेते हैं, India Bangladesh, India Maldives, Bangladesh and Sri Lanka, Maldives and Sri Lanka. तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ ये एक्सरसाइज जो है वो कंडक्ट की जाती है इंडिया और बांग्लादेश के बीच में। तो ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। आइए जान लेते हैं इसके बारे में। देखिए जो सेकेंड एडिशन है ना बोंगो सागर एक्सरसाइज का, वो कंडक्ट किया गया है कहाँ पे? नॉर्थ बे ऑफ बंगाल में। कब? थर्ड अक्टूबर 2020 को। इसीलिए जो बोंगो सागर था वो न्यूज़ में था। देखिए जो बोंगो सागर है ना वो एक तरह की बायलेटरल नेवल एक्सरसाइज है, किसके बीच में? इंडिया और बांग्लादेश के बीच में। इसीलिए जो पहला ऑप्शन था वो बिल्कुल करेक्ट था। देखिए इस एक्सरसाइज का एम क्या है? देखिए जैसे सभी एक्सरसाइज का कुछ ना कुछ एम होता है, इसका भी वही नॉर्मल सा एम है कि ये इंटर ऑपरेबिलिटी को बढ़ाती है और ज्वाइंट ऑपरेशनल स्किल्स को इंक्रीज करती है, यानी एनहांस करती है। इस होता कैसे? Wide spectrum of maritime exercises और ऑपरेशन को कंडक्ट किया जाता है, जिससे क्या होता है, इंटरऑपरेबिलिटी और ज्वाइंट ऑपरेशनल स्किल्स जो होती है वो डेवलप होती है या एनहांस होती है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन हो गई इस एक्सरसाइज के बारे में। चलिए बढ़ते आगे। जो हमारा फोर्थ क्वेश्चन है उसमें कुछ स्टेटमेंट्स मेंशन की गई हैं, तो इस स्टेटमेंट्स को ध्यान से देख लेते हैं। पहला स्टेटमेंट क्या था, जो महात्मा गांधी थे उन्होंने पार्टिसिपेट किया था third round, third round table conference में ही। और जो हमारा दूसरा स्टेटमेंट है वो ये कहता है जो हिंदुस्तानी प्रचार सभा है ना वो फाउंडेड किया गया था किसके द्वारा? महात्मा गांधी के द्वारा। कहाँ पे? वार्धा में। कब? 1942 में, यानी 1942 में। तो बताइए कौन कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ जो पहला स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट है, लेकिन दूसरा बिल्कुल करेक्ट है। तो ऑप्शन जो बी होता है वो करेक्ट हो जाता है। आइए जान लेते हैं इसके बारे में।
देखिए 1931 में ना महात्मा गांधी ने एक्सेप्ट कर लिया था गांधी इरविन पैक्ट को, ठीक है। लॉर्ड इरविन और गांधी के बीच में एक पैक्ट साइन हुआ था, तो उसको एक्सेप्ट कर लिया था। और इसके एक्सेप्शन के बाद क्या हुआ था, जो सिविल सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट था ना, उसको कॉल्ड ऑफ कर दिया गया था, यानी उसको एंड कर दिया गया था। और गांधी जी साथ में ये भी एग्री किए थे कि वो अटेंड करेंगे सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को, कहाँ पे, लंदन में। तो ठीक, तो यही एक टेबल कॉन्फ्रेंस था जिसको गांधी जी ने अटेंड किया था as a representative of INC, ठीक है। इसलिए जो पहला स्टेटमेंट था इनकरेक्ट था, क्योंकि वहाँ पे third round table conference mention था। देखिए जो थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस था ना, उसको ना गांधी जी ने अटेंड किया था, ना किसी आईएनसी के मेंबर ने अटेंड किया था। मतलब ना गांधी जी गए ना आईएनसी का कोई मेंबर गया उसमें। हिंदुस्तानी प्रचार सभा के बारे में देख लेते हैं। देखिए हिंदुस्तानी जो प्रचार सभा है ना, उसको फाउंड किया गया था महात्मा गांधी के द्वारा ही, कब, 1942 में, वार्धा महाराष्ट्र में। इसका एम क्या था, इस ऑर्गेनाइजेशन का एम यही था कि हिंदुस्तानी को प्रमोट करना। हिंदुस्तानी एक तरह की लिंक लैंग्वेज है जो कि Hindi as well as Urdu दोनों से मिलके बनती है, तो इसलिए दूसरा स्टेटमेंट जो होता है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन हो गई इसके बारे में। चलिए बढ़ते हैं आगे। जो हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है वो रिट्रीब्यूटिव जस्टिस के बारे में है। तो आइए स्टेटमेंट्स को ध्यान से देख लेते हैं। पहला स्टेटमेंट ये कहता है कि जो रिट्रीब्यूटिव जस्टिस है वो एक तरह का क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है जो कि बेस्ड है पनिशमेंट ऑफ ऑफेंडर्स पे और साथ में उनके रिहेबिलिटेशन पे। हमारा जो दूसरा स्टेटमेंट है वो ये कहता है कि ये जो जस्टिस सिस्टम है वो रिक्वायर करता है कि जो क्राइम के लिए रिस्पॉन्स है ना वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो या प्रोपोर्शनल हो कमिटेड ऑफेंस से। तो हमें बताना है कि कौन कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट यानी not correct है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ जो पहला स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट है, लेकिन दूसरा बिल्कुल करेक्ट है। लेकिन हमें इनकरेक्ट वाले को मार्क करना है तो ऑप्शन ए जो होता है बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। आइए जान लेते हैं इसके बारे में। देखिए सुप्रीम कोर्ट ने हाल में ही कहा था कि लेंथ ऑफ प्रिजन या ग्रेविटी ऑफ क्राइम दोनों के बेसिस पे भी ना जो कन्विक्ट है उसको प्री मैच्योर रिलीज नहीं मिल सकती जेल से। मतलब जितना उसको जस्टिस में डिसाइड किया गया है कोर्ट के द्वारा कि जितने ईयर्स मान लीजिए उसको ट्वेंटी ईयर्स की सज़ा हुई है तो उसको ट्वेंटी ईयर्स जेल में बिताने होंगे, ऐसा नहीं होगा कि उसको सज़ा में कोई रियायत मिलेगी, ठीक है। इसी जो रेट्रीब्यूटिव जस्टिस सिस्टम था वो न्यूज़ में आया था। आइए जान लेते हैं इसके बारे में। देखिए जो रेट्रीब्यूटिव जस्टिस सिस्टम है ना वो एक तरह का क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है जो कि बेस्ड है पनिशमेंट ऑफ ऑफेंडर्स पे, ना कि उनके रिहेबिलिटेशन पे। मतलब अगर कोई ऑफेंडर जो है वो लॉ को ब्रेक करता है तो जस्टिस के अंतर्गत उसको उतना सफ़र भी करना पड़ेगा, ठीक है। इसलिए जो पहला स्टेटमेंट था वो इनकरेक्ट था। देखिए जो रेट्रीब्यूटिव जस्टिस सिस्टम है ना वो रिक्वायर करता है, मतलब एक तरह का ऐसा सिस्टम है जिसमें क्या होता है कि क्राइम को लेके जो रिस्पॉन्स है वो प्रोपोर्शनल होता है कमिटेड ऑफेंस से। इसलिए जो दूसरा स्टेटमेंट था वो बिल्कुल करेक्ट था। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन हो गई इस जस्टिस सिस्टम के बारे में। चलिए बढ़ते हैं आगे।
जो हमारा सिक्स्थ क्वेश्चन है वो ब्रह्मोस मिसाइल के बारे में है, तो आइए स्टेटमेंट्स को ध्यान से देख लेते हैं। पहला स्टेटमेंट ये कहता है ये जो मिसाइल है इसकी जो स्पीड है वो टेन टाइम्स है साउंड के। हमारा जो दूसरा स्टेटमेंट है वो कहता है ये surface to surface super chronic cruise missile है। हमारा जो तीसरा स्टेटमेंट है वो ये कहता है ये जो मिसाइल है वो ज्वाइंटली डेवलप की गई है इंडिया और इसराइल के द्वारा। तो बताइए कौन कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है रिगार्डिंग ब्रह्मोस मिसाइल। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ जो पहला स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट है, दूसरा बिल्कुल करेक्ट है और तीसरा भी इनकरेक्ट है, इसलिए ऑप्शन बी जो होता है वो करेक्ट हो जाता है। आइए जान लेते हैं इसके बारे में। देखिए हाल में ही ना ब्रह्मोस मिसाइल को सक्सेसफुली फ्लाइट टेस्ट किया गया है, इसलिए न्यूज़ में था। देखिए जो ब्रह्मोस मिसाइल वो surface to surface super chronic cruise missile है, ठीक है, जिसमें इंडिजिनियस बूस्टर और एयर फ्रेम सेक्शन भी इसके फीचर्स हैं। देखिए जो मिसाइल है वो three times speed of sound पे उड़ सकती है, इसीलिए जो इसकी स्पीड है वो 2.8 मैक है, यानी 2.8 times the speed of sound, ठीक है। ये जो ब्रह्मोस मिसाइल है उसकी अगर एक्यूरेसी की बात करें तो इसकी पिन पॉइंट एक्यूरेसी है और ये किसी भी टारगेट को हिट कर सकती है जो कि 400 किलोमीटर अवे सिचुएटेड है। देखिए जो मिसाइल है वो ज्वाइंटली डेवलप की गई इंडिया एंड रशिया के द्वारा, ना कि इंडिया और इसराइल के द्वारा। और इसका जो पहला टेस्ट हुआ था वो कब हुआ था, 2001 में। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन हो गई ब्रह्मोस के बारे में। चलिए बढ़ते हैं आगे। जो हमारा सेवन क्वेश्चन है वो power grid corporation of India के बारे में है, तो आइए स्टेटमेंट्स को ध्यान से देख लेते हैं। पहला स्टेटमेंट ये कहता है एक Indian state owned Navratna company है। दूसरा स्टेटमेंट कहता है ये जो पावर ग्रिड कॉर्पोरेशन है वो ट्रांसमिट करती है 76% of total power generated in India on its transmission network. हमारा जो तीसरा स्टेटमेंट है वो ये कहती है कि जो पावर ग्रिड कॉर्पोरेशन है वो ऑपरेट करती है through out India. Option D ये कहता है ऑप्शन ए एंड सी दोनों करेक्ट है। तो बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ जो करेक्ट ऑप्शन है वो ऑप्शन सी है। आइए जान लेते हैं इसके बारे में। देखिए 1998 में ना पावर ग्रिड को रिकॉग्नाइज किया गया था as a Maharatna company in category one of PSU, और बाद में 2008 में इसको नवरत्न का स्टेटस मिला और 2019 में इसको महारत्न का स्टेटस मिला। इसलिए जो पहला स्टेटमेंट था वो इनकरेक्ट था। देखिए जो पावर ग्रिड है ना वो ट्रांसमिट करती है 50% of total power generated in India on its transmission network, इसलिए दूसरा स्टेटमेंट भी इनकरेक्ट था। देखिए पावर ग्रिड जो है ना वो ऑपरेट करती है थ्रू आउट इंडिया, इसलिए तो थर्ड स्टेटमेंट था बिल्कुल करेक्ट था। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन हो गई पावर ग्रिड के बारे में। चलिए बढ़ते हैं आगे। हमारा जो एट्थ क्वेश्चन है वो ये कहता है कि हाल में ही इंडिया ने साइन किया है statement of intent on decarbonisation and energy transition agenda. तो हमें बताना है जो स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट है वो किस कंट्री के द्वारा साइन किया गया है या किस किस कंट्री के बीच में साइन किया गया है। तो ये साइन किया गया है इंडिया और जापान के बीच में, इंडिया या भूटान के बीच में, इंडिया या नीदरलैंड के बीच में, या इंडिया और वियतनाम के बीच में। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ ये जो स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट है वो साइन किया गया है इंडिया और नीदरलैंड के बीच में। तो ऑप्शन जो सी होता है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। आइए जान लेते हैं इसके बारे में।
देखिए, हाल में ही इंडिया और नीदरलैंड ने साइन किया स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट, जो कि बेस्ड है डीकार्बनाइजेशन और एनर्जी ट्रांजिशन एजेंडा पे। देखिए, जो स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट है ना, वो वर्क किसके ऊपर करेगा, इस, इस ये स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट जो है ना, उसका एजेंडा यही है कि क्लीनर और मोर एनर्जी को एकोमोडेट किया जाए, ठीक है। इसका जो मेन फोकस होगा वही होगा कि इनोवेटिव टेक्नोलॉजिकल सॉल्यूशंस को लेवरेज किया जाए और एक्सपर्टीज़ का यूज़ किया जाए दोनों कंट्रीज़ के बीच में, जिससे क्या हो सके, एक्सचेंज ऑफ नॉलेज हो सके, कोलैबोरेटिव एक्टिविटीज़ हो सके, ठीक है, और हम अपने एम को भी अचीव कर पाएँ। किस एम को? क्लीनर एंड मोर एनर्जी को। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन हो गई इस इंटेंट के बारे में। चलिए बढ़ते हैं आगे। जो हमारा नाइन्थ क्वेश्चन है वो इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के बारे में है। हमें ये बताना है कि जो एजेंसी है उसके मैंडेट फोकस कौन-कौन से हैं। तो ये ऑप्शंस को देख लेते हैं, energy security, energy, economic development, environmental protection. तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ ये जो एजेंसी है ये तीनों के तीनों उसके मैंडेट फोकस हैं। तो ऑप्शन जो डी होता है वो करेक्ट हो जाता है। आइए जान लेते हैं उसके बारे में। देखिए, जो इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी है ना, उसके तीन ब्रॉड फोकस हैं, उसको कहा जाता है थ्री ईज। ये थ्री ईज के नाम से फेमस है। कौन कौन से हैं? एनर्जी सिक्योरिटी, इकोनॉमिक डेवलपमेंट और एनवायरमेंटल प्रोटेक्शंस, यानी थ्री ई। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन हो गई ई एनर्जी एजेंसी के बारे में। चलिए बढ़ते हैं आगे। जो हमारा टेंथ क्वेश्चन है वो इसराइल के बारे में है। हमें ये बताना है जो इसराइल है वो बॉर्डर करती है किन किन कंट्रीज को, तो सऊदी अरेबिया को, इजिप्ट को, टर्की को, जॉर्डन को या लेबनान को। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ जो इसराइल है वो बॉर्डर कर सकती है इजिप्ट को, जॉर्डन को और लेबनान को। तो इसलिए जो करेक्ट ऑप्शन हो जाता है वो हो जाता है सी। तो आइए जान लेते हैं इसके बारे में। तो आइए मैप में देख लेते हैं इसराइल को। देखिए ये है इसराइल, ठीक है। इसराइल की आप राइट हैंड साइड देखेंगे तो आपको दिखेगा जॉर्डन, इसराइल की आप नॉर्थ साइड देखेंगे तो आपको दिखेगा लेबनान, और इसराइल की जो ईस्ट साइड देखेंगे आपको दिखेगा इजिप्ट। तो इजिप्ट जो है वो बॉर्डर्ड है लेबनान, जॉर्डन और इजिप्ट से। सॉरी, इसराइल जो बॉर्डर है वो है लेबनान, जॉर्डन और इजिप्ट से। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन हो गई इसराइल के बारे में। चलिए बढ़ते हैं आगे। Okay, we have reached to the end. If you found this video knowledgeful, please hit the like button, subscribe to our channel and share this video. और आपको लगता है कि आपके मन में कोई सवाल है तो आप बिल्कुल कमेंट सेक्शन में उसको पूछ सकते हैं। आपने अगर देखा होगा तो मैं कमेंट सेक्शन में रेगुलर रिप्लाई करता हूँ। जिस, जिस भी एस्पिरेंट को लगता है कि कोई कन्फ्यूजन है या कोई भी एस्पिरेंट कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहता है तो वो कमेंट सेक्शन में मेंशन करता हूँ, उसका रिप्लाई मैं ज़रूर करता हूँ, ठीक है। और अगर आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं तो you can join our Telegram group. The link will be provided in the description box. And thank you for watching the video. Have a good day.